श्री गनेशा या नमाहा ये राशीफल चंदरा राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिति ले कराती है और इस वजे से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत जादा प्रभावित करती ह और इसके according हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आप के लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं इस दिन चंद्रमा की position ठीक नहीं रहेगी चंद्रमा इस दिन 4th house में रहेंगे इससे आप इस दिन मानसिक तोर पर काफी disturb रहोगे मानसिक तोर पर disturb रहने के कारण आपके अच्छे भले काम किसी गलट decision से बिगड सकते हैं इसलिए इस दिन आपको महत्वपूर्ण निर्ने लेने से बचना चाहिए और कही निवेश करना है तो जोखिम नहीं उठानी चाहिए अगर आप निवेश करना ही चाहते हैं आपको जोखिम उठाना जरूरी है तो किसी विश्वासु व्यक्ति से सलाम अशोराद जरूर करें इस समय में सिर्मे दर्ग, शिकायत या फिर कामों में मन ना लगने की शिकायत भी रह सकती हैं इस दिन ग्रहनक्षत्र उतने बुरे भी नहीं है लेकिन मानसी परिशानिया गलतिया करवा सकती हैं अगर आप साउधानी बरत्ते हुए किसी की राय लेकर महत्वपुर्ण कामों को करते हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज आपका व्यापार अच्छा चलेगा मुनाफा भी अच्छा ही होगा आपके व्यापार में आप महनत करोगे और उसके मताबिक आपको फल भी मिलेंगे तो देखा जाए तो व्यापारियों के लिए दिन अच्छा ही है इस दिन आप शौपिंग कर सकते है बड़ी खरेदारी भी कर सकते है इन सब चीजों के लिए समय अच्छा है अगर नोक्री पेशा लोगों की बात करे तो नोक्री पेशा लोगों के लिए भी समय अच्छा रह आपके बॉस और आपके सहयोगी आपसे खुश रहेंगे आपका सहयोग भी करेंगे लेकिन फिर भी वाद विवाद होने की संभावना बनी हुई है आपको इस दिन ज्यादा सी ज्यादा अपने कामों में बीजी रहना है ज्यादा बाते ना करें अपने काम से काम रखे तो ज कर्म ज्यादा करना होगा लेकिन उसका रिजल्ड भी आपके लिए अच्छा ही रहेगा आर्थिक स्थिति के हिसाब से ये दिन आपके लिए अच्छा है आपकी आर्थिक स्थिति इस समय में मजबूत रहेगी इस समय में अगर आप नोकरी ढूंड रहे हैं तो आपको मन मुत में से आप दूर रहेंगे उतना ज्यादा अच्छा फल आपको प्राप्त हो सकता है अगर स्टूडंस की बात करें तो स्टूडंस आज थोड़े डिस्टरब रह सकते है पढ़ाई में मन ना लगने की शिकायत रह सकती है मन में कई प्रकार के विचार आ सकते है मन भटकने की भी पूरी संभावना रहेगी इस समय में हलका भोजन करना आप के लिए अच्छा रहेगा और अगर तनाव महसुस हो तो एक दो मिनट तक डीप ब्रिधिंग जरूर करें इससे तनाव को दूर करने की कोशिश की जा सकती है दोस्तों इस समय में अगर मैरिड लाइप की बा अपने पार्टनर को हमेशा खुश रखने की कोशिश जरूर करें और ध्यान रहे कि आपकी किसी गलत हरकत से पार्टनर को दुख ना पहुचे वो रिष्टे असल में रिष्टे होती है जहां सच्चा प्यार होता है और जहां सच्चा प्यार होता है वहां खुद से ज़्य ज़्यादा अपने पार्टनर की चिंता होती है और वो रिष्टे आसानी से टूट भी नहीं सकती और ये चीजे अपने आप होती है आज की दिन आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा शारीरिक तोर पर बहुत अच्छा रहेगा लेकिन मानसिक तोर पर कमजूर हो सकता है इस की दिन के लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना आपको बहुत अच्छा रहेगा और दो नंबर इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तो इस दिन कुछ उपाय करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा जैसे चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर आप लगाते है तो आप शांतर होगे जगड़े होने के कोई चांसिस नहीं रहेगे दिन काफी अच्छा जाएगा साथ ही मंदिर में एक रुपे का सिक्का जरूर डाले और भगवान से और भगवान से आपके लिए और आपके अपनों के लिए प्रार्थना जरूर करें दोस्तो परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो व व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नह नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं। दोस्तों, काफी लोगों को इस तरे की आदत होती हैं, कहीं से भी बहार से आते हैं, कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं। कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूतेया चप्पल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चप्पल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को देखने में भी अच्छी लगे, अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है, तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी, साथ ही दोस्तो एक और बात है, जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है, हमारे घर के चट के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं हो होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़शेडा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़े कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी क अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है हर एक चीज हमार जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद